नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका हिंदी साहित्य वाटिका में। आइए सुनते हैं आज इंदिरा नुपुर जी द्वारा लिखी कहानी अपराध बोध। मैं चुपचाप बैठा सोच रहा हूँ कि इस जीवन की आपाधापी में मेरे हिस्से क्या आया, सुख शांति अथवा केवल अपराध बोध। जीवन की सांझ ढल रही है और मैं देख रहा हूँ कि सारे रिश्ते नाते पीछे छूटते आ रहे हैं। मैं कितना भी कातर हो जाऊँ, कितना भी पछताऊं, कितना भी प्रयास करूँ, किंतु उन क्षणों को वापस नहीं ला सकता जो मुझे सहेजने के लिए मिले थे और जो समय से पहले ही मेरे हाथों से फिसल गए थे। क्यों था मैं इतना अभिमानी? क्यों था मैं केवल अपने स्वत्व में लीन? और क्यों था मैं स्वयं पर तरस खाने में इतना व्यस्त कि मुझे यह भी याद नहीं रहा कि जिसे मैं सप्तपदी के बाद एक वरदान की तरह साथ लेकर आया था, वह अक्षरा केवल मेरी पत्नी ही नहीं, स्वयं में एक व्यक्तित्व भी थी, एक इंसान भी थी। आज तो इस धूप अंधेरे में मेरी निगाहें बेचैन होकर ढूंढ रही हैं उन सबको, रचना को, अक्षरा को और कृतित्व को। वह अभागी रात आज भी मुझे याद है जब मैं रचना की गोरी गोरी हथेलियां थामे बैठा था और उसने अपनी सूनी उदास आंखों से मेरी ओर देखकर कहा था, देखो अपने कृतित्व को मैं तुम्हें सौंप रही हूँ, उसे मेरी कमी खलने मत देना, बहुत प्यार देना उसे। और यह कहते कहते उसकी आंखें छलक आई थी। मैंने उसके आंसू पोंछकर रूंधे गले से कहा था, हौसला रखो रचना, तुम ठीक हो जाओगी और अपने बच्चे को स्वयं ही संभालोगी। तब रचना धीरे से मुस्कुराई थी और उसी रात नन्हे कृतित्व को मेरी बाहों में छोड़कर वह सदा के लिए चली गई थी। खो गई थी कहीं बादलों के गुबार में जाकर। मेरे जीवन का तो प्रकाश ही बुझ गया था। सूनापन मुझे काटने को दौड़ता, ऑफिस जाता तो घर में मन लगा रहता कि मेरा बच्चा जाने कैसा होगा, और घर में रहता तो रचना की याद बेचैन करती। मैं ऑफिस और बेटे के बीच बंट कर रह गया था। और तब एक दिन माँ ने कहा कि मैं अक्षरा से ब्याह कर लूँ, बच्चा बिन माँ के कैसे पलेगा और माँ की बूढ़ी बाहें कब तक यह भार उठा सकेंगी। मैंने नजरें झुकाकर हामी भर दी। मेरे सामने मेरे बच्चे का भविष्य था। और तब अक्षरा ने मेरे जीवन में प्रवेश किया। उसकी बड़ी बड़ी उदास आंखों ने जैसे मेरे हृदय को झकझोर दिया। बिना बाप की बेटी को मुझसे अधिक अच्छा वर कैसे मिलता? शायद यही कटु सत्य उसे अंदर ही अंदर खाए जा रहा था।
अक्षरा का स्वभाव बहुत गंभीर था और संभवतः इसीलिए कृतित्व ने उसे स्वीकार नहीं किया था। बार बार वह उसके गंभीर चेहरे की ओर देखता और कहता, नहीं पापा, ये मेरी मम्मी नहीं है। मेरी मम्मी तो वो है, तस्वीर वाली। जब कभी अक्षरा नाश्ता लगाती, कृतित्व हर उस चीज़ की फरमाइश करता जो मेज पर नहीं होती। यदि आमलेट होता तो वह आलू के पराठे माँगता। आलू के पराठे देखकर उसे मूली के पराठे याद आ जाते। प्रायः अक्षरा का गोरा चेहरा तमतमा जाता। तब तक मैं कृतित्व को बहला फुसलाकर दूध का गिलास उसके मुँह से लगा देता। कभी कभी तो वह एक घूंट पीकर गिलास हटा देता और कहता, इसमें बोर्नवीटा डालो। बोर्नवीटा डाला जाता तो उसे चॉकलेट पाउडर की याद आ जाती। मेरी और कृतित्व की इस मान मनुहार के बीच अक्षरा प्रायः वहाँ से हट जाती। मैं उसके पास जाकर कहता, अक्षरा, बच्चा माँ के प्यार के बिना ही इतना जिद्दी हो गया है धीरे धीरे समझ जाएगा। किंतु अक्षरा की आग्नेय दृष्टि मुझे अंदर तक बेधती चली जाती। तीन प्राणियों के घर में एक त्रिकोण सा बन गया था। कृतित्व, जो माँ के प्यार से वंचित था, अपने होने का एहसास कराने के लिए भरसक प्रयत्नशील रहता। वह रूठता, मचलता, जिद करता और रो रो कर घर सिर पर उठा लेता। अक्षरा, जिसे मैं पत्नी बनाकर लाया था और जिसे अब तक कृतित्व की माँ का स्थान पा लेना चाहिए था, केवल एक आया मात्र बनकर रह गई थी। कभी कभी वह प्रयास करती कि जिद्दी कृतित्व को समझा बुझाकर, बहला फुसलाकर या डांट डपट कर सीधे रास्ते पर ले आए। किंतु उसका बेहद गंभीर चेहरा देखकर मेरे प्राण नहों में समा जाते। मैं किसी न किसी बहाने कृतित्व को वहाँ से उठाकर ले जाता और कुछ समय के लिए यह भूल जाता कि उस घर में मेरे और बच्चे के अतिरिक्त एक और प्राणी भी है। शायद यह मेरे मन की कमजोरी ही थी कि मैं कभी भी बच्चे को पूरी तरह अक्षरा को सौंप नहीं सका था। कहीं कुछ था जो मेरे मन को कचोटता था। क्या अक्षरा सचमुच उसे अपने बच्चे की तरह प्यार कर सकेगी? क्या वह उसके हृदय में वह स्थान पा सकेगी जो रचना का था? मुझे लगता शायद उसे यह ज़िम्मेदारी इतनी सहज न लगे और मैं कृतित्व का हर संभव कार्य स्वयं ही करने का प्रयास करता। एक दिन दफ्तर से लौटा तो देखा बच्चा ज़मीन में लौट रहा है और उसके रोने चिल्लाने से बेखबर अक्षरा कोई किताब पढ़ने में मग्न है। मुझे देखते ही बच्चे ने बिसूर कर कहा, पापा, क्या हुआ बेटे? कहते हुए मैंने उसे गोद में उठा लिया। अक्षरा के पास जाकर मैंने पूछा, क्या बात है? बच्चा इतना रो रहा था, तुम उसे चुप भी नहीं करा सकती थी?
अक्षरा ने आग्नेय दृष्टि से मेरी ओर देखकर कहा, नहीं, बच्चे की हर जीत पूरी करना ठीक नहीं होता, इसलिए। क्यों? यह तुम्हारा अपना बच्चा होता तब भी क्या तुम? मैं कुछ और कहता कि अक्षरा ने चीख कर कहा, हाँ, मैं जब भी यही करती, लेकिन तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुमने मुझसे ऐसा प्रश्न किया? यदि मेरा अपना बच्चा होता तब भी क्या तुम मुझसे इस प्रकार सफाई मांगते? यदि तुम्हें मुझ पर विश्वास नहीं था तो तुमने मुझसे शादी क्यों की? अपने बच्चे के लिए एक नौकरानी रख लेते। अक्षरा, मत भूलो कि मैं एक इंसान हूँ, मुझमें भी कमजोरियां हो सकती हैं, मैंने चिढ़ कर कहा। और मैं मैं इंसान नहीं हूँ? उसने गुस्से से पूछा। तुम एक बिना माँ के बच्चे को प्यार नहीं कर सकती और तुम एक इंसान बनने का दावा रखती हो। देखो, मैं ऊब गया हूँ रोज रोज की इस किटकिट से। आखिर इस तरह एक छत के नीचे रहने से क्या फ़ायदा? और मैं कृतित्व को लेकर बाहर चला गया। लौटा तो देखा अक्षरा की आंखें सूजी हुई थीं। मैंने कहा, देखो अक्षरा, मुझे यह नाटक बिल्कुल पसंद नहीं है। और आगे कुछ सुने बिना ही वह अपने कमरे में चली गई और उसने अंदर से दरवाज़ा बंद कर लिया। मैं कृतित्व को बाहों में उठाए बंद दरवाजे की ओर देखता रह गया। हस्ताक्षर। एक दिन अक्षरा ने मेरे पास आकर कहा, अक्षरा आओ आओ ना, बैठो। मैं उसे अपने निकट पाकर अप्रतिभ हो उठा था। हस्ताक्षर, मुझे दिल्ली में नौकरी मिल गई है और मैं कल ही यह घर छोड़कर चली जाऊंगी। क्या? मैं स्तब्ध हो गया था। नौकरी? दिल्ली में? तुम होश में तो हो ना अक्षरा? हाँ, मैं पूरे होश में हूँ, उसने निर्लिप्त भाव से कहा। और मेरा क्या होगा? बच्चे का क्या होगा? नहीं अक्षरा, तुम हमें छोड़कर कैसे जा सकती हो? तुम कोई मजाक कर रही हो ना? मैंने तेज स्वर में कहा। नहीं, यह मजाक नहीं है, मैं गंभीरता से ही अपना निश्चय तुम्हें बता रही हूँ। बच्चे का ध्यान तो तुम ही रखते आए हो, उसे तो तुमने मुझे कभी सौंपा ही नहीं था। खैर, अब बहस करने से कोई फ़ायदा नहीं है। अपनी और बच्चे की देखभाल तुम खुद कर सकते हो। तुम्हें मेरी ज़रूरत न कभी थी और न आज है। अक्षरा वास्तव में गंभीर थी।
तुम्हारी तबीयत खराब है अक्षरा, चलो थोड़ा आराम कर लो, मैंने कहा। रहे किस्मत, तुम्हें मेरी तबीयत का भी ध्यान तो आया। लेकिन हस्ताक्षर, मैं जो कह रही हूँ वह ध्रुव सत्य है, अक्षरा ने उत्तर दिया। नहीं अक्षरा, प्लीज़। देखो हस्ताक्षर, अब इन बातों से कोई लाभ नहीं है। तुम जानते हो कि मैं कोई भी निर्णय लेने से पहले खूब अच्छी तरह सोच विचार कर लेती हूँ। तुम्हें यह भी मालूम है हस्ताक्षर कि यह दोहरी जिंदगी मैं अब और नहीं जी सकती। न तो मैं तुम्हारी पत्नी की ही भूमिका निभा पा रही हूँ और न कृतित्व की माँ का रोल ही मैं संभाल पा रही हूँ। मेरा जीवन निरर्थक बनकर रह गया है और निरर्थकता का यह बोझ अब मुझसे ढोया नहीं जा रहा है। खैर, अब तो एकमात्र सत्य यही है कि मैं कल सुबह दिल्ली जा रही हूँ। मैंने पाया अक्षरा का स्वर एकदम निर्लिप्त था। अचानक मेरी आंखों के आगे अंधेरा सा छा गया। अक्षरा, जिसे मैं केवल एक निरीह बेबस स्त्री समझता था, ऐसा अहम निर्णय ले लेगी, मुझे और कृतित्व को इस प्रकार छोड़कर चली जाएगी, यह तो मैं कभी सोच भी नहीं सकता था। मैंने देखा वह अपना सामान सहेजने लगी थी। अब वह चली ही जाएगी, यह सोचकर मेरा मन भर आया। मैंने एक निश्वास लेकर कहा, ठीक है अक्षरा, तुम जाना ही चाहती हो तो अवश्य जाओ। मैं होता ही कौन हूँ तुम्हें रोकने वाला, और कौन लगता है कृतित्व तुम्हारा। फिर भी यदि कभी तुम्हें एहसास हो कि तुमने निर्णय लेने में जल्दबाजी की है तो रहने दो हस्ताक्षर, बात काटकर अक्षरा ने कहा। इन नाकामयाब रिश्तों पर अब और मुलम्मा चढ़ाने की कोशिश ना करो, अब तो बहुत देर हो चुकी है। यह लो, सेफ की चाबियां संभालो और यह तुम्हारी अकाउंट बुक है, कहते हुए उसने अपना सूटकेस बंद कर दिया। मैं यंत्रचालित सा हाथ में चाबियां और अकाउंट बुक लेकर मेज की ओर बढ़ गया। अक्षरा ने सूटकेस एक किनारे रख दिया था और अब बाहर जाने को तैयार थी। मुझसे बहुत नाराज हो अक्षरा? मैंने बहुत प्रयास करके पूछा। मैं सचमुच उसे खो दूंगा ऐसा तो मैंने कभी नहीं चाहा था। मेरी एकमात्र इच्छा यही थी कि घर के परिवार के मन के एक साथ गूंथे रहें। अक्षरा ने मेरी ओर देखा। उसकी आंखों में अनेक प्रश्न थे।
पापा, दूसरे कमरे से कृतित्व की आवाज़ आई। अक्षरा के अधरों पर एक व्यंग्यात्मक मुस्कान थिरक उठी। उसने कहा, जाओ, उसे शायद पानी चाहिए। मैंने निरीह भाव से उसकी ओर देखा और फिर धीरे धीरे दूसरे कमरे में चला गया। तब तक अक्षरा बाहर वाले कमरे में जाकर सोफे पर लेट गई थी। जब तक अक्षरा घर में थी, हम एक त्रिकोण की भांति जी रहे थे, किंतु धीरे धीरे कृतित्व मेरे लिए केंद्र बिंदु बन गया और मेरे और अक्षरा के बीच एक खाई सी खुदती गई और हम नदी के किनारों की तरह समानांतर रेखाएं बनकर रह गए। मुझे प्रायः लगने लगा था कि वह मेरी पत्नी नहीं, कोई और है जिसके पास जाते ही मुझे एक दूरी सी अनुभव होने लगती थी। किंतु अक्षरा चली गई और उसके बाद अचानक ही जैसे सब कुछ बदल गया। कृतित्व बिल्कुल गुमसुम सा हो गया था। नाश्ते की मेज पर बात बात में अक्षरा को झिंकाने वाला कृतित्व अब अचानक ही गंभीर हो गया था। रहने दो पापा, अंडे नहीं है तो मैं जैम से ही टोस्ट खा लेता हूँ। अच्छा, जैम भी नहीं है तो चलो सब्जी से ही पराठा खा लूँगा। पापा, आपको याद है ना, मम्मी दही बड़े कितने अच्छे बनाती थी। खैर पापा, आप मुझे दही में थोड़ी चीनी ही दे दीजिए। और कृतित्व की बातें सुनकर, उसका बात बात में अक्षरा को याद करना देखकर मेरा कलेजा मुंह को आने लगता था। यह कैसी विडंबना है, कैसी कश्मकश है कि न तो मैं रचना को दिया गया अपना वचन निभा पा रहा था और न अक्षरा को पत्नी का अधिकार ही दे पाया था। कृतित्व तो अंततः बिन माँ का ही बच्चा रह गया था। मेरी समझ में नहीं आता कि मुझसे भूल कहाँ हो गई थी। मैं एक बार फिर बच्चे और ऑफिस के बीच बंट कर रह गया था। शायद वही उस अंत का प्रारंभ था। दिन महीनों और वर्षों के पंख लगाकर उड़ता गया और एक दिन मेरा सपना साकार हुआ। मेरा कृतित्व कंप्यूटर इंजीनियरिंग करके एक बड़ी फर्म में नाम कमा रहा था। मैं बहुत प्रसन्न था और उसके सुनहरे भविष्य के सपने देख रहा था। एक दिन उसने कहा, पापा, मुझे आपको कुछ बताना है। उसकी चहकती हुई आवाज़ से मेरी आंखों में भी चमक आ गई। मैंने कहा, बोलो बेटे। पापा, दिल्ली में एक संस्था है जीवन धारा, मैं उसका छोटा सा सदस्य हूँ। यह संस्था बच्चों, युवकों और महिलाओं के लिए कार्य करती है। इसी संस्था की ओर से मुझे अमेरिका जाने का अवसर मिला है। क्या? कृतित्व की बात सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। हाँ पापा, इसकी संस्थापिका का पत्र आया है। वे मुझे अपनी अमेरिका स्थित ब्रांच के सचिव के पद पर न्यूयॉर्क भेजना चाहती हैं और मेरा तो दिल ही बैठ गया कृतित्व की बात सुनकर। मेरा नन्हा सा बेटा आज इतना बड़ा हो गया है कि जीवन के सभी निर्णय स्वयं ले रहा है और मुझे असहाय अकेला छोड़कर अमेरिका जाने के लिए तैयार बैठा है। पापा, आप खुश तो हैं ना? मैं वहाँ रहकर डॉक्टरेट भी कर सकूँगा पापा। हाँ बेटे, मैं बहुत खुश हूँ। तुम्हारी राह में रोड़ा बनने का मेरा कोई इरादा नहीं है बेटा, तुम खुशी से जाओ। मैंने भरसक मुस्कुराने का प्रयास करते हुए कहा। ओह पापा, यू आर ग्रेट. मैं आज ही अपनी स्वीकृति भेज देता हूँ और बस पंद्रह दिन में। कहते हुए कृतित्व चला गया। दिल्ली के इंटरनेशनल हवाई अड्डे का दृश्य मेरी आंखों में घूम रहा है। मेरा कृतित्व कितना होनहार, कितना स्मार्ट लग रहा है और मेरा हृदय गर्व से फूल उठा है। तभी कृतित्व ने मेरा हाथ थाम कर कहा, पापा वो आ गई, मैडम आ गई। और आगे बढ़कर उसने एक मेधावी महिला के चरण स्पर्श किए। मैं एकटक उनकी ओर देखता रह गया। यशस्वी हो बेटे। और उन्होंने कृतित्व के बालों पर हाथ फेरा। यह आवाज़, मैं चौंक गया और ऐसा निस्सहाय खड़ा रह गया जैसे मुझे सर्पदंश लगा हो। कृतित्व ने मेरे चरण छुए और मैं जैसे टूट पड़ने को हो आया। आंसू छिपाने के लिए मैंने उसे गले से लगा लिया। धीरे से स्वयं को अलग करके वह सिक्योरिटी चेक के लिए चला गया और मैं हताश, बेसहाय, भरभराई आंखों से वहीं खड़ा रह गया। हस्ताक्षर। अपने बहुत पास किसी की आवाज़ सुनकर मैं वर्तमान में लौट आया। हस्ताक्षर, तुमने एक दिन पूछा था कि मेरा अपना बेटा होता तो मैं क्या करती। उसी प्रश्न का उत्तर मैं आज दे रही हूँ। यदि कृतित्व मेरा अपना बेटा होता तो सचमुच मैं उसके लिए इतना सब कुछ नहीं कर पाती। मुझे विश्वास है कि अब तुम मेरे उत्तर से अवश्य संतुष्ट होगे। और फिर अक्षरा चली गई। मैं अपराध बोध की कसक से इतना पीड़ित था कि उसे रोक भी न सका, केवल उसे जाते देखता रह गया। धन्यवाद। आशा है कि यह कहानी आप लोगों को पसंद आएगी। इस कहानी और वीडियो के संबंध में अपने विचार और सुझाव ज़रूर भेजिएगा। और हाँ, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। शुक्रिया।